राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने मंगलवार को कहा कि उसने ट्रक चालकों के अधिकारों की रक्षा के लिए केंद्र, राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को एक एडवाइजरी जारी की है। बयान में कहा गया है कि आयोग ने देखा है कि देश की अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण योगदान देने के बावजूद ट्रक ड्राइवरों के सही अधिकारों पर पर्याप्त ध्यान नहीं दिया जाता है, क्योंकि ट्रक व्यवसाय खंडित और असंगठित रहता है। NHRC के महासचिव द्वारा मंत्रालयों और विभागों के सचिवों और राज्यों के मुख्य सचिवों को भेजे गए परामर्श में चार क्षेत्रों को शामिल किया गया है।
शोषण में सुरक्षा सुविधाओं का प्रावधान, सामाजिक आर्थिक सुरक्षा का प्रावधान और शारीरिक और मानसिक कल्याण। सिफारिशों में से एक संशोधन मोटर वाहन अधिनियम 1988 एक वाणिज्यिक ट्रक मैंडेटरी के चालक, सहचालक और सहायक के लिए प्रत्येक में कम से कम 15 लाख के प्रति सोनल दुर्घटना कवर की खरीद करने के लिए कमेटी ने सुझाव दिया है कि सड़क हादसों में घायल या परेशान होने वाले ड्राइवरों, सहचालकों और सहायकों को कैशलेस चिकित्सा उपचार दिया जाना चाहिए। एडवाइजरी में कहा गया है कि parking area, restroom, toilet, restaurant के साथ रेस्ट स्टॉप और लेट बॉय उचित दरों के साथ राष्ट्रीय राजमार्गों के प्रमुख स्थानों पर हर 40 किलोमीटर पर मैकेनिक के दुकान और डॉक्टर क्लिनिक का निर्माण किया जाना चाहिए। एक मामूली सब्सिडी वाले सब्सक्रिप्शन के भुगतान पर ट्रक ड्राइवरों के लिए जीवन के साथ ही साथ स्वास्थ्य कवर प्रदान करने वाली एक समूह बीमा योजना शुरू करें। ऑनलाइन सुविधा प्रदान करके ट्रक ड्राइवरों और कानून प्रवर्तन एजेंसियों के बीच भौतिक इंटरफेस को कम किया जाए। NHRC द्वारा ट्रक चालकों के प्रति ध्यान देने के लिए ज्वाइंट एक्शन कमेटी संस्थापक अध्यक्ष प्रहलाद अग्रवाल द्वारा NHRC का धन्यवाद दिया गया तथा क्षेत्र में सभी ट्रक चालकों को यह सुविधा प्राप्त हो जिससे मोटर चालक और मालक के आगे किसी चालक को हाथ न धोना पड़े। साथ ही यह बीमा कवच की तरह काम करे। ऐसा भाईचारा वाला राजमार्ग के संस्थापक अध्यक्ष नरेंद्र मिश्रा द्वारा चर्चा कर सराहना की गई। ब्यूरो रिपोर्ट, वाड़ी।
मैं Prahlad Agarwal ज्वाइंट एक्टिव कमेटी का अ, की एक संस्था चलाता हूँ जो किसान भाइयों और ड्राइवर भाइयों के लिए काम करते हैं। अभी एक ह्यूमन बीइंग राइट्स ने एक ड्राइवर हमारे देश के लिए बहुत ज़रूरी मानव है और अभी ड्राइवर नए नहीं बन रहे। रीज़न सरकार के जो ऑफिसर हैं वो उनको और जो जो मोटर मालिक हैं वो उनको न तो इज्जत दे पाते हैं ना उनको। और सरकार उन्होंने एक सजेशन भी दिया है, सजेशन ये दिया है कि रास्ते में उनके लिए रेस्ट रूम ये वो होने चाहिए, तो बहुत अच्छा सजेशन है। अगर सरकार ये चाहती है तो हमारी ज्वाइंट एक्टिव कमेटी चार ऐसे कोई भी स्थल जो सरकार हमको सिर्फ जगह दे दे, वहाँ ऐसे स्थल सरकार के ड्राइंग के हिसाब से हम बना के देंगे। और उस पर सरकार को ठीक लगे तो हम उसके लिए जो भी लॉजिस्टिक इंडस्ट्रीज है उनको, और सरकार एक हमारी सरकार से एक और भी रिक्वेस्ट है कि ये चेक पोस्ट जो हैं इनको ही अगर उसमें चेंज कर दिया जाए, और जो ओवरलोड के लिए सरकार ने चेक पोस्ट बनाए हैं तो उनको टोल टैक्स पे ले जाए, टोल वाले टोल पे कांटे लगा दें, वहाँ कांटा लगाने से जब भी चेक होगा तो और वो जिस स्टेट में ओवरलोड होगा तो वो स्टेट के आरटीओ को उसका उसका दे दें और वहाँ उसको पनिशमेंट दी जाए। क्योंकि अभी एक नया नियम आया हुआ है कि गाड़ी तभी पास होगी जब आप पे कोई केस नहीं हो, गाड़ी तभी पास होगी जब आप पे कोई केस नहीं होगा। तो हम सरकार से करते हैं कि हमारी ज्वाइंट एक्टिव कमेटी जो है वो इसके लिए फुल्ली काम करने को तैयार है। सरकार का कितना सहयोग हमको मिलता है, हम इसके लिए कोशिश करेंगे कि गडकरी साहब से और जो भी इससे कनेक्टेड लोग हैं उनसे मीटिंग करके और इसको जल्दी से जल्दी एक्टिव किया जाए। और दूसरा जो उन्होंने कहा है कि भाई इंश्योरेंस, हम ये चाहते हैं कि हर एक मोटर मालिक को जाग जाना चाहिए और ड्राइवर का 10 लाख का इंश्योरेंस उनको करवाना चाहिए अपनी गाड़ी के साथ, जिससे कि कल को कोई भी हादसा होता है, जो कि अभी नई गाड़ियों में कंपनियां पाँच साल के लिए इंश्योरेंस देती है, तो पाँच साल के बाद मोटर मालिक को चाहिए कि वो ड्राइवर का 10 लाख का इंश्योरेंस ले, तो किसी के साथ हादसा हो जाए तो उसकी फैमिली को राहत मिले। जय हिंद, जय भारत।
साथियों नमस्कार, मैं नरेंद्र मिश्रा भाईचारा राजमार्ग परिवहन सेवा का संस्थापक हूँ। आज जो स्थिति अपने इस देश के अंदर में रोड सेफ्टी के लिए अलग अलग सरकार प्रयास कर रही हैं, अलग अलग संस्थाएं प्रयास कर रही हैं। अभी रोड सेफ्टी के लिए हमारे लिए बहुत पूर्ण महत्वपूर्ण चीज़ें ट्रक ड्राइवरों के साथ में करना चाहिए। जैसे कि आज वो ह्यूमन राइट में एक निकला हुआ है कि हर ट्रक ड्राइवर को कम से कम द, पाँच से दस लाख रुपए, दस लाख रुपए तक तो बीमा होना चाहिए। कोई भी ट्रक ड्राइवर अगर, ट्रक मालिक अगर ड्राइवर को रखता है तो कम से कम उसका दस लाख रुपए बीमा करा के सड़क पे भेजना चाहिए। कल उसके परिवार के साथ में ऐसा कोई हादसा होता है तो वो कम से कम सेफ्टी के साथ में तो रह सकता है। दूसरी बात अपन आ जाते हैं रोड सेफ्टी के लिए। रोड सेफ्टी में ट्रक ड्राइवर का कीमती समय सबसे बड़ा महत्वपूर्ण होता है। आज हमको कीमती समय अगर दो घंटे पाँच घंटे किसी वसूली या किसी पैसे के लिए रुकावट डालते हैं, प्रशासनिक अधिकारी के माध्यम से डालता है, तो सामने वाला रोड सेफ्टी में भी इसके बहुत बड़ा कारण बनते हैं। सड़क हादसे होते हैं, एक्सीडेंट होते हैं, ड्राइवर गाड़ी स्पीड भगाने का प्रयास करता है। तो इन विषयों को लेकर सबसे पहले ख़त्म करना चाहिए। दूसरी बात, अभी ज्वाइंट एक्शन कमेटी के प्रहलाद अग्रवाल जी ने भी इस विषय में चर्चा किए हैं कि जो सरकार अपने को 50 से 100 किलोमीटर 40 किलोमीटर के दरमियान में एक अपने सुविधा देना चाहती है, हॉस्पिटल देना चाहती है, ड्राइवरों को रुकने की सुविधा देना चाहती है, सब कुछ देना चाहती है, तो ज्वाइंट एक्शन कमेटी वहाँ पे कार्य करने को भी निर्धारित है कि सरकार ज़मीन देती है तो सरकार ज़मीन दे अथवा ना दे, लेकिन जो चेक पोस्ट बने हैं, चेक पोस्ट इतने बड़े बने हुए हैं कि वहाँ पर भी हम ये रोड सेफ्टी का काम कर सकते हैं, एक कमरे के अंदर में काम कर सकते हैं, सरकार के साथ में कंधे से कंधे मिला के काम कर सकते हैं। भाईचारा राजमार्ग परिवहन सेवा ज्वाइंट एक्शन कमेटी इस विषय में रोड सेफ्टी के लिए भरपूर प्रयास कर रही है। सरकार से नितिन गडकरी साहब से, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री, प्रदेश के सभी मुख्यमंत्रियों से मिलने का हम प्रयास करेंगे किस विषय में कार्य करें जिससे आने वाले दिन में रोड सेफ्टी हमारे जीवन के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ साबित हो। इस विषय में हम सभी लोगों से मिलने जुलने का प्रयास करेंगे और सभी विधायक सांसदों को भी एक जन अभियान चालू करेंगे कि रोड सेफ्टी हमारे जीवन में बहुत ज़रूरी है। वो सेफ्टी में सब एक एक आदमी आ जाते हैं और सबका फर्ज और कर्तव्य बनता है कि सड़क हादसे को रोकना। जय हिंद, जय भारत।